आदिकाल की काव्य प्रवृत्तियों का उल्लेख करें या आदिकालीन रचनाओं की मूलभूत विशेषताओं पर प्रकाश डालें या आदिकाल की प्रमुख प्रवृत्तियों को रेखांकित करें। यह क्वेश्चन आपको रांची यूनिवर्सिटी 2008 में पूछा गया क्वेश्चन है। यह ज़्यादातर इसमें आदिकाल की प्रमुख प्रवृत्तियों के बारे में लिखे या आपको आदिकाल की प्रमुख प्रवृत्तियाँ स्पष्ट करें, यह क्वेश्चन पूछ सकता है। या आप आदिकाल की काव्य प्रवृत्तियाँ भी पूछ सकता है तो इसमें लिख सकते हैं। यानी कि आदिकाल से संबंधित आदिकाल और प्रवृत्तियाँ जिस क्वेश्चन में होगा उसमें आप यह आंसर लिख सकते हैं। तो इसका उत्तर इस प्रकार आप लिखेंगे। आदिकाल में जो साहित्य उपलब्ध होता है उसमें भाषा और प्रवृत्ति दोनों ही दृष्टियों से वैविध्य पाया जाता है। इस काल में साहित्य में धार्मिक, श्रृंगारिक, वीर रस प्रधान आदि अनेक प्रकार की प्रवृत्ति देखने को मिलती है, जिसे आदिकाल में ज़्यादातर वीर रस, श्रृंगारिक रस की प्रवृत्ति देखने को मिलती है। आदिकालीन साहित्य को उसकी प्रवृत्तियों के आधार पर निम्न भागों में विभाजित किया जाता है, जिसे उनकी प्रवृत्तियों के आधार पर निम्न भागों में विभाजित किया जाता है। पहला है सिद्ध साहित्य, Nath Sahitya, Jain Sahitya, Laukik Sahitya और ग्रंथ साहित्य। यानी कि आदिकाल की प्रमुख प्रवृत्तियाँ कौन कौन से हैं? पहला में सिद्ध साहित्य, दूसरा Nath Sahitya, तीसरा Jain Sahitya, चौथा Laukik Sahitya, पांचवा ग्रंथ साहित्य। तो पहला सिद्ध साहित्य के बारे में जानते हैं। सिद्ध साहित्य से तात्पर्य वज्रयानी परंपराओं से सिद्धाचार्य के साहित्य से है, जिसमें बौद्ध तांत्रिक सिद्धांतों को मान्यता दी गई है। सिद्धों ने अपने साहित्य में काया योग, सहज शून्य तथा समाधि की भिन्न भिन्न अवस्थाओं का वर्णन किया है। सिद्धों ने बौद्ध परंपराओं से चली आती हुई निर्वाह भावनाओं को तिरस्कार कर महासुख की अनुभूति को प्रमुखता प्रदान की। बौद्ध धर्म के निवारण के तीन अवयव ठहराए गए, जिसे शून्य, विज्ञान और महासुख। वज्रयान में महासुख को सहवास सुख के समतुल्य बताया गया है। इसीलिए सिद्धों को साहित्य के प्रणय के प्रसंग अधिक है। ऐसा संभव है कि सिद्धों के इस प्रणय की गहरा आध्यात्मिक अर्थ हो, लेकिन उन्होंने इस लौकिक शब्दावली में व्यक्त किया है। वह हिंदी साहित्य के लिए अत्यधिक महत्वपूर्ण है। सिद्धों में सिद्ध साहित्य की दूसरा प्रमुख प्रवृत्ति खंडन की प्रवृत्ति है। खंडन यानी छोटे छोटे भाग में। सिद्धों की रचनाओं में सामाजिक अनुशासन के प्रति उपेक्षा का भाव है। सिद्धों में वर्णाश्रम व्यवस्था का विरोध किया और कर्मकांडों की जमकर आलोचना की। समाज में निम्न श्रेणी के लोगों को सम्मानपूर्वक जीने का अधिकार के पक्षधारण सिद्धों के साहित्य में मिलता है। जैसे कि समाज में हर लोगों को, जैसे जाति पाति, स्त्री पुरुष, सबको एक समान जीने का अधिकार सिद्धों में, सिद्धों के साहित्य में मिलता है। उन्होंने समाति प्रणाली की अभ्यस्त समाज की जगह नए शोषण मुक्त समाज की परिकल्पना की, जिसमें किसी का शोषण नहीं हो, यानी कि शोषण मतलब अत्याचार। सिद्धों ने अपनी दार्शनिक अनुभूतियों की अभिव्यंजित करने के लिए प्रतीक भाषा का प्रयोग किया। इस भाषा में पंडित महाउपाध्याय हरप्रसाद शास्त्री ने श्रद्धा भाषा कहा। श्रद्धा भाषा सलिष्ठ अनुभूति की भाषा थी, जिसमें शब्दों का एक अर्थ लोकानुभव से संबंध है, जो दूसरा अर्थ दार्शनिक अनुभूतियों की व्यंजना करती है। सिद्धों की भाषा में यथार्थक प्रवृत्तियों की विशेषता मिलती है। डॉक्टर धर्मवीर भारती के शब्दों में शब्दों की यथार्थक प्रवृत्तियों का परिचय में संधा भाषा में मिलता है, जिनकी भाषा में सर्वत्र सहजता, सरलता विद्यमान है। अलंकारों की मोह सिद्ध साहित्य में विद्यमान नहीं है। सिद्धों ने प्रबंध काव्य और खंड काव्य के स्थान पर गतिक और मुक्तक काव्य की रचना की है। चर्यापद और वज्रगीति गीति काव्य का उदाहरण है तथा दोहा की अर्थलिया मुक्तक के उदाहरण है। सरहपा के कृत दोहाकोश, सरहपा की चयापत, डोम्बिपा के डोम्बी गीतक, योगाचार्य तथा अक्षर दीपोपदेश सिद्ध साहित्य को पुष्टि करता है। दूसरा प्रवृत्ति है Nath Sahitya. Nath Sahitya के बारे में इसमें जानते हैं। नाथ पंथ का मुख्य रचनाकारों में गोरखनाथ, चोरगीनाथ, गोपीचंद, चुकरनाथ, भरथरी आदि का नाम प्रसिद्ध है। गोरखनाथ की देश भाषाओं में लिखी हुई रचनाओं में गोरखबोध, गोरखनाथ की सहस्त्री कला, दत्त गोरख संवाद, गोरखसार और गोरखनाथ वाणी उपलब्ध होती है। Nath Sahitya की प्रामाणिकता सदक सिद्धों की साधना की विकृत बना दिया था।
लेकिन नाथपंथियों ने इसे फिर से जनता के लिए संभव बनाने पर ज़ोर दिया। झड़ा पिल्ला नाथ बिंदु की साधना, पष्ट चक्र भेदन, शून्य चक्र में कुंडली का प्रवेश आदि नाथों की अंतर साधना का मुख्य अंक है। Nath Sahitya की दो प्रमुख विशेषता है। Nath Sahitya की दो प्रमुख विशेषता, पहली यह है कि Nath Sahitya में धर्मनिरपेक्ष दृष्टि दिखाई देती है। जैसे कि सिद्ध साहित्य की प्रमुख विशेषता वह सबको एक समान का अधिकार देते हैं, किसी को शोषण नहीं करने का अधिकार देते हैं। और Nath Sahitya की प्रमुख विशेषता है कि Nath Sahitya में धर्मनिरपेक्ष दृष्टि दिखाई देती है, जिसमें ईश्वर से मिलने वाला योग हिंदू और मुसलमान दोनों के लिए एक सामान्य साधना के रूप प्रस्तुत हुआ है। नाथपंथ में धार्मिक कट्टरता नहीं मिलती है। दूसरी महत्वपूर्ण बात है कि नाथों के साहित्य में यावरी साहित्य का गुण मिलता है। नाथों ने जिस प्रदेश की यात्रा की वहाँ की संस्कृति की विशिष्टता और भाषा की विशिष्टता की आध्यात्मिकता से स्वीकार किया एवं अपने साहित्य में अभिव्यक्त कर दिया। Nath Sahitya में उभर भारत की संस्कृति विविधता का चित्र मिलता है। इस साहित्य में सबसे बड़ी कमजोर इसकी रूखावन और गृहस्थ के प्रति अनादर भाव है। इसी ने इस साहित्य की नीरस, लोकवृक्ष और यशुवनी बना दिया था। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने इस साहित्य की सीमा को रेखांकित किया है। यह साहित्य किसी एक भाषा के बंद कर अपने अभिव्यक्त नहीं किया, बल्कि Nath Sahitya की भाषा में पूर्वी प्रदेश की भाषा, वज्र भाषा, खड़ी बोली, राजस्थानी तथा पंजाबी के शब्द है। आचार्य शुल्क ने इस भाषा को सदुक्कड़ी भाषा कहा है। सदुक्कड़ी जो कि कबीर की भाषा थी, सदुक्कड़ी भाषा कहा है, जो वस्तुतः संपर्क भाषा थी। व्यापक जनसंपर्क के कारण नाथ ने इस भाषा को निर्मित कर पाया। Nath Sahitya की नाथों ने अपनी अनुभूति को प्रकट किया करने के लिए उलटवासी का प्रयोग किया। तीसरा, आदिकाल की तीसरा प्रवृत्ति में आता है Jain Sahitya. Jain Sahitya की अधिकांश रचनाएँ अपभ्रंश साहित्य के अंक है। शालिभद्र सूरी की रचना भरतेश्वर बाहुबली रास ग्यारह सौ चौरासी ईस्वी में ये प्रकाशित हुआ था। आशंकु की कृत चंद्रवाल रास बारह सौ ईस्वी। जिन धर्म सूरी कृत अस्तुलभद्र रास बारह सौ नौ ईस्वी। विजयसेन सूरी की रचना पर्वतगिरी रास हिंदी Jain Sahitya को पुष्टि करती है। हिंदी Jain Sahitya में वृत्ति जन दर्शन पर आश्रित है, जिसमें Jain Sahitya ने अपने साहित्य में विलास और श्रृंगार से दूर हटकर आत्मसमर्पण और उत्सर्ग की भावनाओं को आंकलन किया है। आदिकाल की प्रवृत्तियाँ। आदिकाल की परिधि में Jain Sahitya आता है, जिसमें धर्म मात्र प्रेरणा का विषय है। Jain Sahitya में मानव की विविध भावों की जटिलता को मनोवैज्ञानिक रूपों में चित्रित किया है। जैन कवियों में मूल दृष्टि बिंदु मानवता पर केंद्रित है। यह अहिंसा, शांति, करुणा के माध्यम से महा विश्व मानव की सुख की कामना करती है। जैन साधुओं ने देश के पश्चिम क्षेत्र में अपने मत को स्थापित करने के लिए जनभाषा को अपनाया। वह जनभाषा अपभ्रंश भाषा थी। स्वयंभू रचित प्रौमचर्यु तथा पुष्पदत्त द्वारा रचित महापुराण Jain Sahitya के अंतर्गत पौराणिक काव्य है। इस साहित्य में जीवन के ममक के साथ उपदेश तथा धर्म के अद्भुत संयोग देखने को मिलता है। धार्मिकता की बाहुल्य होने के कारण Jain Sahitya में शांत रस की प्रधानता है। Jain Sahitya में मात्रिक छंद की प्रधानता है और उसमें भी दोहा, कवित, सवैया, चौपाई आदि प्रमुख है। परंपराओं से हटकर मौलिक सृजन की प्रवृत्तियाँ Jain Sahitya में बहुत कम मिलती है, इसीलिए Jain Sahitya में अनुवासित ग्रंथों की अधिकता है। आदिकाल की प्रमुख प्रवृत्तियाँ में है, चौथा में आता है रासो काव्य। रासो काव्य आदिकालीन साहित्य की एक विशेष प्रवृत्ति Raso Sahitya है। सामान्यतः रासो काव्य की वीरगाथात्मक काव्य का बोध होता है। Raso Sahitya की रचना भट्ट की चारणों द्वारा की गई है। Raso Sahitya की रचना जनमानस की सहज अभिव्यक्ति की परिणाम नहीं है। Raso Sahitya समाप्ति समाज की उपज है, इसीलिए इसीलिए Raso Sahitya की कथानक की बनावट भी समातों की अनुकूल की है। केंद्रीय सत्ता के अभाव में सामंतों की क्षेत्रीय ताकत क्षत्रिय ताकत के बीच अधिक संघर्ष हुआ। Raso Sahitya में इस की कहानी इस संघर्ष एवं युद्ध के बीच कवि ने कवि ने प्रेम प्रसंग की संभावनाओं के लिए स्थान खोज लिया। चंद्रवरदाई की रचना पृथ्वीराज रासो इस दृष्टि से महत्वपूर्ण है। रासो काव्य परंपरा का दूसरा प्रकार की रचनाएं वीर गीत के रूप में मिलती है। विशल देव रासो और परमार रासो वीर गीत है।
Raso Sahitya की भाषा स्थानीय बोलचाल की भाषा है, जिस पर अपभ्रंश की प्रभाव मिलता है। रासो काव्य के लिए प्रमुख दो प्रकार की भाषा प्रचलित हो चुकी है। वह भाषा डिंगल और पिंगल नाम से पहचानी जाती है। रासो काव्य की भाषा में दूसरी महत्वपूर्ण विशेषता मिश्रित शब्दावली का प्रयोग। मिश्रित शब्दावली से तात्पर्य है तत्सम तद्भव और देशज शब्दावली के साथ साथ विदेशी भाषा को प्रचुरता का प्रयोग है। छंद में जितना अधिक विविधता रासो काव्य में मिलती है, उतना किसी दूसरे साहित्यिक धारा में प्राप्त नहीं होती। कवित, दोहा, रोला, उल्लाल, तोमर, छोटक, गहा, आर्या, आला आदि अनेक प्रकार के छंद रासो काव्य में प्रयुक्त हुए हैं। रासो आदिकाल की प्रमुख प्रवृत्तियां में पांचवा नंबर पर आता है Laukik Sahitya. Laukik Sahitya आदिकाल के साहित्य धार्मिक एवं चारणों की रचनाओं तक ही सीमित नहीं है। इस समय लोक साहित्य की छिन्न धारा भी सक्रिय थी। वह यही सही अर्थों में देश भाषा काव्य थी। हिंदी साहित्य में आदिकाल की मुल्तान, राजस्थान, दिल्ली, अवध और मिथिला से लौकिक साहित्य प्राप्त हुए। अब्दुल रहमान की रचना संदेश रासक, अमीर खुसरो की पहेलियाँ एवं क्रिया, विद्यापति की पदावली Laukik Sahitya के स्वरूप एवं विशेषताओं को पहचान कराती है। इस साहित्य के अंतर्गत भक्ति तथा श्रृंगार को लेकर काव्य रचना की गई। जनता के मनोरंजन हेतु लोककृतियाँ तथा पहेलियाँ का सृजन किया गया। आदिकाल की प्रमुख प्रवृत्तियाँ में छठे नंबर पर आता है ग्रंथ साहित्य। आदिकाल की प्रंथ पद रचनाओं के साथ साथ कुछ ग्रंथ रचनाएं भी होती रही। आदिकाल ग्रंथ साहित्य की उस वास्तविक का वर्णन नहीं है जिसमें जीवन की यथार्थ को रचना की शक्ति होती है। आदिकाल में जो ग्रंथ मिल साहित्य मिलता है वह व्याकरण और शास्त्र की सीमाओं का खंडन मंडन तक ही सीमित है। इस काल का तीन महत्वपूर्ण काव्य रचना है रोड़ा की कृत आहुल बेल, दामोदर भट्ट कृत उल्कव्यक्तिया प्रकरण और ज्योतिश्वर ठाकुर कृत वर्ण रचना। ये थे आदिकाल की प्रमुख प्रवृत्तियाँ या आदिकाल की काव्य प्रवृत्तियों का विशेषताओं पर प्रकाश डाले या भी पूछ सकता है। मतलब कि आदिकाल से संबंधित कोई भी प्रवृत्तियां हो तो यह क्वेश्चन आपको पूछ सकता है, जो कि रांची यूनिवर्सिटी 2008 में भी पूछा गया क्वेश्चन है। इस प्रकार का क्वेश्चन पूछता है तो आप इस प्रकार से जवाब देते हैं।